Hey guys, welcome back to my channel. So आज की वीडियो में हम ये सीखेंगे कि जो words हम daily में hindi में कहते हैं उन्हें एक्चुअल में english में क्या कहा जाता है। सो, सबसे पहले है रिजोल, जिसे हम समोसा कहते हैं hindi में, उसको हम english में रिजोल कहते हैं। सेकंड इज़ फ्रिटर्स, हम पकौड़ों को english में फ्रिटर्स कहते हैं। नेक्स्ट इज़ जलेबी, जिसे हम फनल केक कहते हैं। Panipuri, water balls. Next is crispy salty, it means कि नमकीन। नेक्स्ट इज़ पाए, जिसे हम कचौरी कहते हैं। Seventh is mixed curd means raita. Dressed food means पकवान। क्लैरिफाइड बटर, जिसे हम घी कहते हैं, रोज़ जो हम वर्ड यूज़ करते हैं घी, उसे हम english में क्लैरिफाइड बटर कहते हैं। छाछ को हम english में बटर मिल्क कहते हैं। जब हम कहते हैं कि हमने किसी को रंगे हाथों पकड़ लिया तो we can say red handed. It means अगर हम फुल सेंटेंस में से यूज़ करें तो हम ऐसे कह सकते हैं, the police caught red handed. I mean the thief caught red handed by the police. Next is चोर बाजार मीन्स ग्रे मार्केट। रोटी रखने वाला डब्बा, जिसमें हम रोटी रखते हैं बना के, उसे हम कैसरोल कहते हैं। भाग्य मीन्स डेस्टिनी। दौलत या पैसा मीन्स फॉर्च्यून। विवाद मीन्स डिस्प्यूट। झाड़ू मीन्स ब्रूम। पोछा लगाना मीन्स मॉपिंग। जब हम पोछा लगा रहे हैं उस काम को कहते हैं मॉपिंग। किसी चीज़ को निचोड़ना मीन्स स्क्वीज। हकलाना मीन्स स्टैमर। जब कोई हकलाता है तो उसको कहते हैं स्टैमर मीन्स स्टैमरिंग। नाखून चबाना बाइटिंग नेल्स। आंख फड़फड़ाना आई ब्लिंक। उंगली चटकाना क्रैक फिंगर्स। नानी मीन्स ग्रैनी। ठीक ठाक मीन्स सो सो। तीखी गंध मीन्स पंगेंट। कुछ नया खोजना मीन्स डिस्कवर। कोई चीज़ ऐसी जो पहले नहीं थी, अब हम नया कुछ खोज रहे हैं तो उसे कहते हैं डिस्कवर। कुछ याद करना मीन्स मेमोराइज। जुड़ जाना एडेर। धर्मार्थ संगठन मीन्स चैरिटी। शान मान मीन्स डिग्निटी। थोपना मीन्स इम्पोज। जब हम कहते हैं कि कोई हम पे कोई कोई चीज़ थोप रहा है मीन्स हम पे इम्पोज किया जा रहा है।
भांडा फोड़ना मीन्स एक्सपोज। दिल खोलकर मीन्स फ्रैंकली। उत्सुक मीन्स ईगर। जोर देना मीन्स एम्फसाइज। लड़खड़ाना मीन्स टॉटर। फांसी देना एग्जीक्यूट। सुनिश्चित करना मीन्स इंश्योर। प्रेरित करना मीन्स अर्ग। ऊपरी या बाहरी मीन्स सुपरफिशियल। अस्पष्ट मीन्स इनडिस्टेंट, इनडिस्टिंक्ट सॉरी। अलग अलग मीन्स वेरियस। जब हम कहते हैं कि ये अलग अलग तरह की चीज़ है तो it means it is various things. पाने की कोशिश परस्यू। साहसी वैलिएंट। लुभाना मीन्स टेम्प्ट। लड़ाकू मीन्स बेलिकोज। नेक्स्ट इज दबी हंसी हंसना मीन्स स्निकर। रुकावट मीन्स बॉटलनेक। परेशानी या कोई मुसीबत मीन्स हैसल। ये सब hindi के words वो हैं जो हम अपनी daily लाइफ में यूज़ करते हैं। तो अगर इन hindi words के बदले में हम ये जो english के words हैं जिन्हों english में हम जो कहते हैं अगर हम वो यूज़ करेंगे तो हम और ज़्यादा इफ़ेक्टिवली अपना इम्पैक्ट लगा सकते हैं, अपना इम्पैक्ट छोड़ सकते हैं जो हमारी बात सुन रहा है। नेक्स्ट 51 इज कबाब में हड्डी मीन्स स्पॉइल स्पॉट। झूठी अफवाह मीन्स कैनार्ड। किसी चीज़ को न बांटना मीन्स पोजेसिव। निडर या बेखौफ मीन्स फियरलेस। लूटना मीन्स रिप ऑफ। झूठा दिखावा आई वॉश। बगल से गुजरना पास बाय, मतलब जब हम किसी चीज़ के साइड से जब हम पास करते हैं, साइड से जब हम निकलते हैं तो उसे कहते हैं पास बाय। उबड़ खाबड़ मीन्स बम्पी। सच या साकार करना मटेरियलाइज। भाव खाना आर्ट प्राइजी। बेवकूफ़ी भरा मीन्स रिडिकुलस। ज़रूरत अर्जेंसी। लार टपकाना ड्रूल। दहेज डाउरी। चुपके से सुनना ओवर here, जब हम चुपके से किसी की बात सुनते हैं। साथ साथ अलोंग। ध्यान अटेंशन। अल्पकालिक मीन्स टेम्पररी। जाहिर है मीन्स ऑब्वियसली। एकदम सही मीन्स प्रिसाइज।
आई होप कि आपको ये words समझ में आ रहे हैं। अगर आपको ऐसा लगे कि कोई वर्ड समझ में नहीं आ रहा तो आप प्लीज़ मुझे Comment सेक्शन में नीचे बता सकते हैं। नेक्स्ट इज़ नोटों की गड्डी मीन्स वैड ऑफ कैश। प्रयास एक्सर्शन, लायक होना डिजर्व, बिल्कुल एब्सोल्युटली, थोड़ा सा समय सम टाइम, क्यों नहीं वाई नॉट, जल्दी में इन हैसल, जिस किसी का हुसोएवर, ज़्यादातर से ज़्यादा एट मोस्ट, कब से सिंस व्हेन, हर वक्त ऑल द वाइल, जब कभी भी वेनेवर, अभी भी इवन नाउ, उस वक्त एट दैट टाइम, कभी भी एनी टाइम, जो कुछ भी वट एवर, कुछ और एनीथिंग एल्स, क्या और क्या व्हाट एल्स, जहाँ कहीं भी वेन एवर। आई एम सॉरी यहाँ पे मिस writing हो गया, it's not whenever it's wherever, जहाँ कहीं भी मीन्स वेयर एवर। सचमुच लिटरली, बहुत ज़्यादा मच मोर, अधिकतर या ज़्यादातर मोस्टली, थोड़ी देर के लिए फॉर अ वाइल, कम से कम एटलीस्ट, वहीं के वहीं देन एंड देयर, अब तक सो फार, अभी के अभी नाउ एंड हेयर, अभी वंस इन अ वाइल, हवाबाजी शो ऑफ, शानदार मीन्स बैंग अप। सो ये hindi के वो words हैं जो हम अपनी रोज़ की ज़िंदगी में यूज़ करते हैं। अगर हम इनके बदले में जो english की words मैंने अभी आपको बताए हैं अगर हम ये यूज़ करेंगे तो हम अच्छी तरह से english बोल भी सकते हैं, सीख भी सकते हैं और अपना अच्छा इम्पैक्ट सुनने वाले पर छोड़ सकते हैं। तो आई होप कि आपको मेरा वीडियो समझ में आया होगा और अच्छा लगा होगा। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे Comment सेक्शन में नीचे बता सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ उसे लाइक, शेयर एंड Comment ज़रूर कीजिए। और अगर, अगर अभी तक आपने Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे मेरे चैनल को Subscribe कीजिए और बेल बटन प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई newvideo अपलोड करूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.